भारत और चीन के बीच नाइन्थ लेवल की कोर कमांडर की बैठक से पहले एक बार फिर से दोनों देशों के सैनिकों के बीच सिक्किम में झड़प हुई थी। यह झड़प 24 जनवरी से पहले सिक्किम के नाथुला सेक्टर में हुई थी। इंडियन आर्मी ऑफिसर्स की तरफ से यह बताया गया है कि खराब वेदर कंडीशन का फायदा उठाते हुए जब Chinese People's Liberation Army Indian territory में एंटर करने का प्रयास कर रही थी, तब उसको इंडियन ट्रूप्स के द्वारा ऐसा करने से रोका गया था। उसके बाद भी उनके द्वारा LAC को क्रॉस करके इंडियन टेरिटरी में एंटर करने की कोशिश करी जा रही थी, जिसके बाद ही दोनों देशों के सैनिकों के बीच एक बार फिर से क्लैश हुआ था और नॉर्थ सिक्किम के नाथुला सेक्टर में हुए इस क्लैश में करीब 20 Chinese Soldiers Injured हुए हैं। वहीं इंडियन आर्मी के भी करीब 4 सोल्जर्स को माइनर इंजरीज हुई हैं और इन सब के बाद Chinese Soldiers अपने एरिया में वापस चले गए। और नॉर्थ सिक्किम के नाथुला सेक्टर में जहां पर यह क्लैश हुआ था, वहां पर प्रेजेंट टाइम में टेंशन तो है, लेकिन सिचुएशन बिल्कुल स्टेबल है। और वहीं मोल्डो सेक्टर में कंडक्ट करी गई कोर कमांडर्स लेवल की मिलिट्री टॉक्स जो कि 15 घंटों तक चली थी, वह भी चीन के अड़ियल रुख के चलते बेनतीजा रही है। और यह जो रिसेंट क्लैश इंडियन आर्मी और चाइनीज आर्मी के बीच हुआ था, इसके ऊपर चाइनीज फॉरेन मिनिस्ट्री के स्पोक पर्सन जाओ लीजियांग का यह कहना है कि उनके पास प्रेजेंट टाइम में इसके बारे में किसी भी प्रकार की इंफॉर्मेशन मौजूद नहीं है और उनके द्वारा इस क्लैश की जो रिपोर्ट्स थी उनको ना तो कंफर्म करा गया है और ना ही नेग्लेक्ट करा गया है। उनका कहना है कि जो चाइना की पीएलए है वह बॉर्डर पर पीस को मेंटेन रखने के लिए प्रतिबद्ध है और हमें उम्मीद है कि इंडियन साइड की तरफ से भी सेम ऐसे ही एक्शंस को करा जाएगा। जाओ लीजियांग ने यह भी कहा कि एक बार फिर से न्यू राउंड की मिलिट्री टॉक को कंडक्ट करा जाएगा और दोनों साइड्स की ओर से इस बॉर्डर टेंशन के ऊपर एक एग्रीमेंट को भी डिस्क्लोज करा जाएगा। फिलहाल तो हम सभी को पता है कि चाइना की जो पीएलए है वो कितनी पीस को मेंटेन करके रखती है और अगर इंडियन साइड को भी सेम ऐसी ही एक्टिविटीज़ करनी चाहिए तो इंडियन आर्मी को भी चाइनीज टेरिटरी में एंटर करने के बाद वहां पर अपने टेंट्स को लगाना और वहां पर अपना बेस बनाने की कोशिश करी जानी चाहिए। और अगर PLA troops इंडियन आर्मी को ऐसा करने से मना करते हैं तो इंडियन आर्मी उनको गोलगप्पे खिलाना तो बहुत अच्छी तरह से जानती ही है। तो चाइना की जो फॉरेन मिनिस्ट्री के स्पोक पर्सन है वह india को समझाने के बजाय अपने चाइनीज आर्मी को समझाएं तो ये ज़्यादा बेटर होगा और चाइनीज आर्मी को गोलगप्पे खाने को भी नहीं मिलेंगे।